Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, SJS enterprises की ओर से जून क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे अनऑडिटेड, स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों फाइनेंशियल रिजल्ट आउट हो चुका है फर्स्ट क्वार्टर का, जो कि आज इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर्स की बात करें मिलियंस में, पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम है 189.9 करोड़ का, मार्च 24 में 188.7 करोड़ का और जून 23 में 120.4 करोड़ का इनकम है। इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी इनकम इंक्रीज किया, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एवरेज इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 152.3 करोड़ का, मार्च 24 में 152.3 करोड़ का, जून 23 में 96.2 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एज इट इज सेम है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया, लगभग थ्री लैक्स का इनकम में डाउन गया था कंपनी का। एक ऑपरेटिंग प्रॉफिट 37.6 करोड़ का, मार्च 24 में 36.3 करोड़ का और जून 24 में 24 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 28.2 करोड़ का, मार्च 24 में 27 करोड़ का और जून 23 में 18 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 8.76 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन कवर करें, इनकम में 97.9 करोड़ का, मार्च 24 में 103.3 करोड़ का और जून 23 में 86.3 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 72.8 करोड़ का, मार्च 24 में 79.3 करोड़ का और जून 23 में 64.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा डाउन है, इसके प्रॉफिट में इंप्रूव किया, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 25 करोड़ का, मार्च 24 में 23.9 करोड़ का, जून 23 में 21.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 18.7 करोड़ का, मार्च 24 में 18.3 करोड़ का और जून 23 में 16 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 5.9 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट पेश किया गाइस। भले ही स्टैंड अलोन का क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में डाउन है, लेकिन प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ किया है। और इसका जो रिजल्ट आया है लगभग मार्केट क्लोज होने के बाद सिक्स पी एम में इसका रिजल्ट आया है। एट हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ पर शेयर क्लोज किया, टू पॉइंट थ्री टू परसेंट का लॉस हुआ है। फाइव डे में वन टू परसेंट का प्रॉफिट है, वन मंथ में फाइव पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट और सिक्स मंथ फोर्टी वन परसेंट का प्रॉफिट है। तो गाइस अगर आप इसमें Investment करना चाहते हैं गाइस तो आप इसमें Investment कर सकते हैं। अगर आप इसमें होल्ड करना चाहते हैं तो होल्ड भी कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.